Today we are going to cover the last video of this unit. इसमें हम कुछ और मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ेंगे, उनके कॉन्फ़िगरेशन के बारे में पढ़ेंगे, उनके बॉन्ड ऑर्डर को निकालेंगे। हमने पिछली वीडियो में कार्बन तक कर लिया था इफ़ आई गेसेस, तो आज हम नाइट्रोजन से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये है हमारे पास नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल। नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल है, नाइट्रोजन के एक शेल में, मतलब कि उसके एक एटम में कितने, अ, वो होते हैं आपके पास, कितने नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, सेवन। तो दो में कितने होंगे, फोर्टीन। तो फोर्टीन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम किस तरीके से निकालेंगे, देखिए यहाँ पर वन एस टू, यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक के के हो गया, ये के, ये के के क्या हो गया आपका, eight electrons. Number of electrons कितने हो गए इसमें, एट इलेक्ट्रॉन्स हो गए, ठीक है। अब उसके बाद फोर्टीन फिल करने हैं, ये वाला आ जाएगा आपका कितने, टेन फिल हो जाएंगे इसमें, फिर बाद में इन दोनों पे साथ में फिल होके कितने हो जाएंगे, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। इज इट क्लियर? ठीक है, चलिए अब आप इसको क्या करोगे, अब आई होप कि आपको कॉन्फ़िगरेशन करना आ गया होगा। इसको आप अपने अकॉर्डिंगली ही एडजस्ट करिएगा कि इसको आगे रखना है कि इसको पीछे रखना है, ठीक है। बट एक बात ध्यान रखिएगा जो मैंने पहले भी बताई थी आपको कि पाई टू पी वाई और पाई टू पी जेड में दोनों में इलेक्ट्रॉन्स जो है वो साथ में भरे जाएंगे। आप ऐसा नहीं कर सकते कि पहले दोनों electrons pi two P Y में भर दो। अगर आपके पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, आपको दोनों को डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो आप वन टू पी वाई में जाएंगे और वन टू पी जेड में जाएंगे। देखिए मैं इस चीज़ को आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहती हूँ ताकि आप गड़बड़ ना करें। एक तो आपका अरेंजमेंट, अगर आपके पास दो इलेक्ट्रॉन्स बच रहे हैं लास्ट में पूरा कॉन्फ़िगरेशन करने के बाद, ठीक है, एक आपकी कॉन्फ़िगरेशन क्या हो सकती है, this is pi two P Z. एक कॉन्फ़िगरेशन आप कर सकते हो इसकी ये, ठीक है, और दूसरी कॉन्फ़िगरेशन आप कर सकते हो ये वाली, और यहाँ पर ज़ीरो। तो ये वाली जो कॉन्फ़िगरेशन है वो रॉन्ग होगी, ये वाली राइट होगी। इज इट क्लियर? समझ में आया? दोनों में इक्वल इक्वल इलेक्ट्रॉन्स की फुलफिलमेंट करी। ऐसा नहीं करना है कि दो, एक में दो कर दिया फिर दूसरे वाले में ज़ीरो ही रहने दिया। हाँ, आपका ऐसा ज़रूर हो सकता है कि एक में टू है तो दूसरे वाले में वन है। वन क्यों है? क्योंकि यहाँ पर थ्री इलेक्ट्रॉन्स बचे होंगे, ज़रूर थ्री इलेक्ट्रॉन्स बचे होंगे, तो एक एक इसमें फिल कर दिया, फिर एक और इलेक्ट्रॉन फिल करना था तो वो वाई वाले में फिल कर दिया। समझ में आया? तो आप ऐसे नहीं कर सकते, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम इसका बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए। नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं यहाँ पर, number of bonding electrons count करते हैं, वन, ठीक है, two and three, four, five. Five आपके नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, उसका इंटू टू कर दीजिए, आपका कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। यहाँ पर क्यों? क्योंकि यहाँ पर दो दो इलेक्ट्रॉन है ना, मैंने दो दो इलेक्ट्रॉन लेके नहीं किया था, तो नंबर ऑफ काउंट कर रहे थे, बात वही रही। ऐसे ही एंटी बॉन्डिंग कितने हो जाते हैं, दो दो चार, तो आपके फोर इलेक्ट्रॉन्स हो गए। तो आप फॉर्मूला को यूज़ करेंगे तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आया इसका, थ्री। आगे मूव करते हैं ऑक्सीजन एटम। ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे आपके, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल एक एटम के पास हो जाते हैं सिक्स इलेक्ट्रॉन्स, तो दो के पास कितने हो जाएंगे, two into six eighteen, sorry two into eight sixteen, उल्टा बोल गए, टू इंटू एट कितना हो जाएगा, सिक्सटीन। अब यहाँ पर सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन्स हो गए, आप सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन्स की फुलफिलमेंट करोगे, आपकी यहाँ तक तो एकदम एग्जैक्ट सेम रहेगी। फिर उसके बाद ये जो है फिल हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ तक तो आपने अभी अभी उसमें भी किया था नाइट्रोजन में, उसके बाद दो इलेक्ट्रॉन और बचे, तो यहाँ पर क्या कॉन्फ़िगरेशन आई देखिए ज़रा ध्यान से, पी वाई में वन और पी जेड में भी वन, जैसा कि मैंने बताया था। अब इसका बॉन्ड ऑर्डर निकालते तो कितना आएगा, नंबर ऑफ और number of electrons in bonding दो, दो चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। और एंटी बॉन्डिंग में चार पाँच और छः, कितने आए छः, तो ये बॉन्ड ऑर्डर कितना हुआ इसका, दो। अब फ्लोरीन का निकालते हैं, चलिए फ्लोरीन का निकालेंगे तो फ्लोरीन के एक एटम में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आपके, आपके फ्लोरीन के एक, एक एटम में होते हैं, होते हैं नौ इलेक्ट्रॉन्स, तो आप नाइन इंटू टू कितने हो जाएंगे, एटीन। अब ऐसे ही आप इसका बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग के हेल्प से बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा आपका, वन। ओके, अब देखिए एक इंपॉर्टेंट सी चीज़ जो मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन करी थी, एक बार क्विक रिव्यू के फॉर्म में बता देते हैं कि बॉन्ड ऑर्डर जितना ज़्यादा होगा उतनी ही कम बॉन्ड लेंथ होगी और उतनी ही ज़्यादा बॉन्ड की एनर्जी होगी, ठीक है। तो बॉन्ड ऑर्डर जो है वो, अ, बॉन्ड लेंथ से क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है और बॉन्ड एनर्जी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अगर आप पहली बार देख रहे हैं मेरी ये वीडियो तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि ये क्या, क्या चीज़ है। ये सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है, मतलब कि इसका क्या मतलब हुआ कि इंक्रीज़ कर रहा है और इसका मतलब क्या हुआ, डिक्रीज़ कर रहा है, ठीक है। अगर आप इस फॉर्मेट में लिखते हो ऐसे सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन से तो केसेस ज़्यादा होते हैं कि आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाए चीज़ें। ओके, तो आप इसी तरीके से करिएगा अगर आपको कोई भी चीज़ लर्न करनी होती है। नेक्स्ट आप मूव करते हैं अब हम Heteronuclear diatomic molecules पे। अब हमने होमोन्यूक्लियर का तो पढ़ लिया कॉन्फ़िगरेशन, अब हेटेरोन्यूक्लियर का पढ़ते हैं। To form the molecular orbitals, atomic orbitals must have similar energies, charge cloud that overlap as much as possible, same symmetry properties with respect to the internuclear axis. क्या होनी चाहिए, तीन कंडीशन होनी चाहिए उनकी। क्या होनी चाहिए, पहले तो सिमिलर एनर्जीज होनी चाहिए, ठीक है, उनका चार्ज क्लाउड भी पॉसिबल होना चाहिए और सेम सिमेट्री भी होनी चाहिए, ठीक है। देखते हैं अब हम, पहले हमारे पास आता है H F, H F hydrogen और फ्लोरीन। हाइड्रोजन के पास कितने number of valence electrons, one. Fluorine के पास कितने number of valence electrons, nine, ठीक है। तो कितने हो गए total number of valence electron, दोनों के काउंट करेंगे तो टेन। तो अब आप टेन की कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे। अब टेन की कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे तो आपकी कॉन्फ़िगरेशन कुछ इस तरीके से बनेगी।
देखिए इसमें दो आ गए, ठीक है, इसमें टू फिल हो गए, इसमें टू फिल हो गए, इसमें टू, इसमें टू और फिर इसमें भी टू। अब ये टू टू ये यहाँ तक तो हमें पता है कि ये कितने हो जाते हैं, एट इलेक्ट्रॉन्स, हमने पढ़ा है K K equals to eight electrons. इसके बाद दो और बचे थे, दो इन्होंने इधर फिल कर दिए, ठीक है ना। अब उसके बाद हम इसका बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा बॉन्ड ऑर्डर, चलिए कैलकुलेट करते हैं। बॉन्डिंग कितने हैं, बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स एक दो तीन चार पाँच छः, छः हैं यहाँ पर बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अब बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स आपके पास छः हैं और नंबर ऑफ एंटी बॉन्डिंग कितने हैं, एक दो तीन चार, चार हैं, तो सिक्स माइनस फोर कितने हो गए, टू, और टू कितना होगा आपका, वन आ जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा उल्टा लिख दिया है, यहाँ पर आ जाएगा सिक्स, यहाँ पर आ जाएगा फोर और माइनस, आंसर क्या आ जाएगा, two divided by two equals to one. Okay, आगे बढ़ते हैं, चलिए। C O molecule, carbon monoxide, carbon के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं, सिक्स, ऑक्सीजन के पास कितने होते हैं, एट, टोटल कंबाइन करके कितने हो गए, फोर्टीन, मतलब नॉर्मल प्लस कर रहे हैं दोनों के वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को, ठीक है। अब इसका बॉन्ड ऑर्डर, इसका कॉन्फ़िगरेशन कुछ इस तरीके से निकलेगा, यहाँ से पूरा लेके, जैसा मैंने बताया है आपको, इधर से लेके इधर तक कितना हो गया आपका K K, that is eight electrons. अब इधर इधर और फिल कर दिए तो कितने हो गए आपके पास, ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन्स। ट्वेल्व के बाद अब ये दो और फिल कर दिए तो कितने हो गए, fourteen electrons. Now will calculate the bond order. Bond order calculate करिए, देखिए नंबर ऑफ बॉन्डिंग में कितने होंगे, दो चार, ये आपके हो गए आठ, ठीक है, ये पूरे टोटल कितने हो गए आपके पास, आठ, एंड then ये हो गया आपके पास टेन, तो ये टेन हो गए आपके पास बॉन्डिंग में, माइनस एंटी बॉन्डिंग में दो चार, कितने हो गए चार, तो टेन माइनस फोर कितने होते हैं, six, six divided by two कितने होते हैं आपके पास, थ्री, क्या आंसर आया, थ्री। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम। नाइट्रोजन <clears throat> oxide, अब इसका पॉजिटिव आयन बन रहा है। अब इसका पॉजिटिव आयन जैसे मैंने पहले बताया था सेम वही चीज़ है। नाइट्रोजन में कितने नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, आपके पास सेवन इलेक्ट्रॉन्स। ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स, आपके पास एट इलेक्ट्रॉन्स। तो seven plus eight how many electrons, there is total fifteen electrons. अब पॉजिटिव चार्ज है मतलब कि एक डोनेट कर दिया, फिफ्टीन में से एक डोनेट कर दिया तो कितना बचा, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स। वेरी सिंपल कॉन्फ़िगरेशन जो कि पहले अभी अभी एक्सप्लेन करी थी हमने, ठीक है, एज it is बन जाएगी सिंपल कॉन्फ़िगरेशन आपकी। अब उसके बाद इसका बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करिएगा, बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करने पे इसका थ्री आता है। ओके, I hope so आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। आप इसको प्रैक्टिस करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बॉन्डिंग ऑर्डर्स और ज़्यादा से ज़्यादा मॉलिक्यूल्स की कॉन्फ़िगरेशन करिए, आपको I am sure बहुत अच्छे से आ जाएगा। It's not very tough. अब हम लास्ट टॉपिक में मूव करते हैं, that is comparison between valence bond theory and molecular orbital theory. अब वैलेंस बॉन्ड थ्योरी और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में कंपैरिजन करेंगे अब हम। ओके, The principles which govern filling of the orbitals in both the theories are same. Hund's rule, Aufbau's principle, it utilizes the resonance, hybridization and the concept to explain the structure. Comparison करना पहले तो सिमिलैरिटीज सिमिलैरिटीज क्या है दोनों में? कि दोनों ही बेसिक तीन प्रिंसिपल्स को लेके अपनी थ्योरीज देती हैं। क्या क्या प्रिंसिपल्स हैं? Hund's rule, Aufbau's principle, Pauli exclusive principle, कुछ हाइब्रिडाइजेशन और कुछ रेजोनेंस के केस में भी, ठीक है। तो ये एक सिमिलैरिटी बन गई। दूसरी क्या है आपके पास कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, वीबीटी मतलब कि valence bond theory. Valence bond theory जो है वो रिटेन करती है individuality of atoms, but bonding is described in terms of pairing of unpaired electrons. Valence bond theory में क्या होता है कि अलग अलग एटम्स को कंसिडर किया जाता है, पर जो पेयरिंग है वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के संग की जाती है, ठीक है, नॉर्मल सी चीज़ है। एम ओ टी मतलब कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। अब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी क्या स्टेट करती है कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स फॉर्म होती हैं by the linear combination of the atomic orbitals. These molecular orbitals are similar to the atomic orbitals, but ये एनकम्पासेस करती हैं न्यूक्लियाई को भी and hence are polycentric in nature. तो वीबीटी में सिर्फ और सिर्फ पेयरिंग होती थी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की, पर एमओटी में क्या होता है आपका न्यूक्लियाई को भी इनकम्पास किया जाता है, ठीक है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं हम, polycentric in nature. Next move करते हैं, it also explains the parametric, paramagnetic character of O two on the basis of the presence of two unpaired electrons. मतलब कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी से आप ये पता लगा सकते हो कि कौन सा मॉलिक्यूल पैरामैग्नेटिक है और कौन सा डायमैग्नेटिक है। पैरामैग्नेटिक कौन से मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनके पास क्या होता है, प्रेजेंस ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, और डायमैग्नेटिक वो होते हैं जिनके पास पेयरिंग होती है, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की। इफ़ इन केस आपको पेयरिंग, आपने कॉन्फ़िगरेशन करी किसी भी मॉलिक्यूल की और कॉन्फ़िगरेशन करने पे उसमें एंड में आ रहा है कुछ ये, एक सेकेंड, आ रहा है आपके पास सिग्मा टू पी एक्स और वन, अब इसमें एक और आ सकता था, तो ये क्या हो गए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हो गए। या फिर आपके पास आता है कुछ इस तरीके से वन वन, ये भी अनपेयर्ड है, अभी इसमें दो और आने चाहिए, तो इस केस में क्या होता है, ऐसा मॉलिक्यूल पैरामैग्नेटिक कहलाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम। According to this M O T approach, atoms do not retain their individuality. तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में एटम्स के पास खुद की इंडिविजुअलिटी नहीं होती है। All the nuclei do not All the nuclei do not retain their individuality. All the nuclei are assumed to behave as a single unit around which electrons are present in the molecular orbitals. This approach used, uses the linear combination of the atomic orbitals or LCAO method. ठीक है, अब ये LCAO method का यूज़ करते हैं, इसमें, अ, न्यूक्लियस को भी लिया जाता है और ये इंडिविजुअलिटी जो होती है एटम्स की वो नहीं कंपेयर की जाती। So this is all for this unit. Okay, from this topic we have ended this unit. अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट न्यू यूनिट के साथ। Thank you for watching this video.